राहुल गांधी के ट्वीट पर बीजेपी के प्रवक्ता संबित पात्रा ने पलटवार किया है। उन्होंने राहुल गांधी और गांधी परिवार पर बड़ा हमला बोला। संबित पात्रा ने ट्वीट कर कहा है कि पुलवामा नृशंस हमला था और ये निश्चिंतापूर्ण बयान है कि किसको फायदा हुआ। संबित पात्रा ने कहा है कि मिस्टर गांधी, क्या आप फायदे के आगे भी सोच सकते हैं? जाहिर तौर पर नहीं। गांधी परिवार फायदे के अलावा तो सोच ही नहीं सकता। वो सिर्फ भौतिक रूप से भ्रष्ट नहीं, उनकी आत्माएं भी भ्रष्ट हैं।
जब सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था उस समय आप सबूत मांग रहे थे, जब एयर स्ट्राइक हुआ था उस समय आपने इस पर विश्वास नहीं किया, आपने सर्जिकल स्ट्राइक को खून की दलाली कहा था। और आज जब पूरा हिंदुस्तान एकजुट होकर पाकिस्तान के खिलाफ खड़ा है, नमन कर रहा है वीर शहीदों को, आप इस पर सवाल उठा रहे हैं और फायदे के बारे में पूछ रहे हैं। मुझे लगता है राहुल गांधी जी को तुरंत क्षमा मांगनी चाहिए और अगर राहुल गांधी जी में यह साहस नहीं है तो मैं कांग्रेस अध्यक्षा से यह डिमांड करता हूं कि अध्यक्ष के नाते सोनिया गांधी जी पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के बयान पर क्षमा याचना करें।
मुझे लगता है कि इस तरह के जो राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े हुए मुद्दे हैं, राष्ट्रीय हितों से जुड़े हुए मुद्दे हैं, संवेदनशील मुद्दे हैं, उन मुद्दों पर कांग्रेस जो है वो पॉलिटिक्स करने की, उन मुद्दों पर देश को गुमराह करने की एक बहुत ही हिस्ट्री शीटर पार्टी है। एक इतिहास उसका बहुत बड़ा है इसको, उसको लेकर के। और आज जो है वो देश ने, हमारे देश के सुरक्षा बलों ने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की मजबूत राष्ट्रवादी और राष्ट्रीय सुरक्षा के प्रति इच्छा, इच्छा शक्ति ने आज देश को, देश के लोगों में सुरक्षा का एहसास कराया है और उन आतंकवादी और उन ताकतों को जो ताकतें की मुल्क की दुश्मन है, उनमें डर और खौफ का माहौल पैदा किया है। इस बात को महसूस करना चाहिए जो लोग इस तरह के सवाल खड़े करते हैं।
केंद्रीय कैबिनेट मंत्री डॉक्टर महेंद्रनाथ पांडे हमारे साथ हैं। सर, जिस तरह से राहुल गांधी ने ट्वीट किया है पुलवामा को लेके कि किसे सियासी फायदा हुआ, जांच में क्या कुछ निकला, क्या कहें?
ये राहुल गांधी जी के दिमाग का खोखलापन है कि जिस विषय पर देश ने एक बहुत सामर्थ्यवान देश के रूप में दुनिया में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई, जिसके बाद शहीदों को सही श्रद्धांजलि दिया गया और सर्जिकल स्ट्राइक करके, एयर स्ट्राइक करके और लोगों को हमारे आतंकवाद का पालन पोषण करने वाले पड़ोसी को सही सबक सिखाया गया। उस बात को शहीदों को श्रद्धांजलि देने की जगह उस बात को उभार करके, उस बात को छेड़ करके कांग्रेस एक ऐसे अपना ही थूथू करा रही है। हम कहते हैं कांग्रेस के जमाने में भी घटनाएं हुई थी। कांग्रेस के जमाने में कहाँ कहाँ बम विस्फोट देश के अंदर नहीं हुआ, मुंबई में हुआ। सिवाय डोजियर भेजना, पत्र भेजना, बयान देना और चिट्ठी भेजने के अलावा कांग्रेस की 10 साल की सरकार ने क्या किया?
और नरेंद्र मोदी ने तो ऐसा सबक दिया है, चाहे म्यांमार में पूर्वोत्तर के आतंकवादियों का इलाज करना हो, चाहे पाकिस्तान के आतंकवादियों का इलाज करना हो, कि आज आतंकवादी देश के अंदर देश की सीमाओं पर सर उठाने में सौ बार सोच रहे हैं।
कह रहे सरकार किसी मंत्री ने जिम्मेदारी नहीं ली, नैतिक जिम्मेदारी, नैतिक जिम्मेदारी की बात करें।
अरे सरकार पूरी तरह जनता के प्रति जिम्मेवार है और राहुल हो या कोई, अगर उनका अनाप शनाप विषय उठाएंगे, उनके पास मुद्दे नहीं रह गए हैं, क्योंकि सरकार ईमानदारी से काम कर रही है, सरकार ने भ्रष्टाचार पर नियंत्रण किया, सरकार विकास कर रही है, लोक कल्याण के काम कर रही है। और सरकार होती किस लिए है? सही विदेश नीति के लिए होती है, देश की रक्षा के लिए होती है। उस मोर्चे पर सरकार अच्छा काम कर रही है। तो जब इनके पास मुद्दे नहीं रह गए हैं तो ये फालतू के काल्पनिक सवाल उठाएंगे तो उसका जवाब देने के लिए कोई भी फुर्सत में नहीं है।
बात करने के लिए शुक्रिया। तो ये थे डॉक्टर महेंद्रनाथ पांडे जो साफ तौर पर कह रहे थे कि राहुल गांधी को कांग्रेस को अपने गिरेबान में झांक के देखना चाहिए। कैमरामैन केसर के साथ Amit Dubey, R9 TV, Delhi.